नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं नाइन्थ ऑफ नवंबर 2024 के बारे में। 9 नवंबर 2024 का ये दिन आप सभी के लिए क्या कुछ लेकर के आ रहा है, कौन-कौन सी वैदिक Remedies आज आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी रहेंगी, क्या रहेगा आज का एंजल नंबर, कैसे आप आज के इस दिन को और ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। आज का दिन शास्त्रों के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा पावन और पवित्र दिन है। वैसे तो देखिए आप सभी को पता है कार्तिक का महीना चल रहा है। कार्तिक का महीना भगवान विष्णु की आराधना के लिए, माता लक्ष्मी जी की पूजा के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। अपने जीवन की आर्थिक समस्याओं को समाप्त करना चाहते हैं, अपने जीवन की हर तरह की परेशानियों से छुटकारा पाना चाहते हैं और अपने जीवन को सही रास्ते पर लेकर के चलना चाहते हैं तो कार्तिक के महीने के हर उपाय को कर लेना चाहिए, जिससे कि जीवन बड़ा आसान हो जाता है और परेशानियां थोड़ी सी कम हो जाती है। और इसी बीच कार्तिक मास में शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि यहाँ पर हमें देखने को मिलेगी नाइन्थ नवंबर 2024 को। इस अष्टमी तिथि को गोपाष्टमी भी कहा जाता है और आज के दिन में गाय की पूजा का बहुत बड़ा महत्व बताया गया है। कहा जाता है कि आज के दिन में दिन की शुरुआत गौ माता के दर्शन करके कर ली जाए और दिन की समाप्ति गौ माता की पूजा करके कर ली जाए तो आपका दिन बन जाता है और आपकी हर परेशानियां दूर हो जाती है। आप सभी ने जब भी भगवान, अ, शिव जी की पूजा करने जाते हैं आप, तो आपने वहाँ पे नंदी जी विराजते हैं, उनके कान में अपनी परेशानियां बोली होंगी या अपने जो इच्छाएं होंगी वो आपने बोली होंगी और आपकी इच्छाएं पूरी भी हुई होंगी। उसी तरह से अगर आपकी कोई परेशानी है, आपने कई बार गाय को रोटी खिलाते समय अपनी परेशानियों को बोला होगा या फिर आपने अपनी जो भी इच्छाएं हैं वो गाय को चारा खिलाते समय, रोटी खिलाते समय मांगी होगी और उस समय भी आपकी इच्छाएं ज़रूर पूरी हुई होगी। आज का दिन भी बहुत बड़ा महत्वपूर्ण दिन है क्योंकि आज के दिन भी आपके पास एक बहुत बड़ा मौका मिल जाता है जहां पर आप सभी गाय की पूजा अर्चना करके, गाय की आराधना करके उनके सामने अपनी परेशानियों को रख दें, आपके रास्ते खुद ब खुद बन जाएंगे और गायों की पूजा करके भगवान विष्णु को प्रसन्न करने का भी एक बहुत बड़ा रास्ता यहाँ पर बन जाता है। वैसे आज के दिन में गाय की पूजा और भगवान विष्णु की आराधना दोनों ही करी जाती है, इसीलिए आज का दिन बहुत बड़ा महत्वपूर्ण दिन है।
आज के दिन की शुरुआत विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करके करिएगा। सुबह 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 जल्दी उठ जाइए, स्नान कर लीजिए। स्नान करने के पश्चात अपने घर के बाहर कुछ क्षण खड़े रहिए और देखिए कि कहीं किसी गौ माता के दर्शन अगर आपको हो जाए तो आपका तो दिन शुरुआत ही बहुत अच्छी हो जाएगी और दिन भी बहुत अच्छा बनता हुआ नजर आएगा। अपने घर के मंदिर में एक शुद्ध देसी घी का दिया लगा दीजिए और भगवान विष्णु जी की आराधना करके ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप कर लीजिए और विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ जरूर कर लीजिए। आज के दिन में घर के बाहर कोई भी गाय अगर आती है तो उसे खाली ना जाने दें या भूखा ना जाने दें। उनके माथे पर हल्दी और कुमकुम का टीका जरूर करें और कुछ खाने के लिए उन्हें जरूर दे दें, इस बात का ध्यान रखिएगा। कई जगहों पर गाय के पैरों में घुंघरू बांधे जाते हैं, गाय को मेहंदी लगाई जाती है और गाय की पूजा करी जाती है और साथ ही साथ गाय को जो चराते हैं ग्वाले उन्हें भी दान दिया जाता है, भोजन कराया जाता है। बहुत सारी प्रथाएं अलग-अलग जगह हैं, आपके यहाँ पर जो भी प्रथा हो उसे आप फॉलो कर सकते हैं, नहीं तो ये जो बेसिक उपाय मैंने आपको बताया है ये आप कर लीजिएगा, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। साथ ही साथ आज के दिन में गाय को स्पेशली अगर आपकी आर्थिक समस्याएं बहुत ज़्यादा हो रही है, लोन बहुत ज़्यादा हो चुका है, कर्जों की वजह से काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, किसी भी तरह का कोई रास्ता आपको नहीं मिल पा रहा अपने जीवन में, आज आप क्या करिएगा, दो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूं जो आप कर लीजिएगा। एक, आलू लीजिएगा, उसको बीच में से काट दीजिएगा, दो पार्ट उसके कर दीजिएगा, हल्का सा आप क्या करिएगा उसके ऊपर हल्दी लगा दीजिएगा और अब उस आलू को गाय को खिलाते समय अपनी परेशानियों को वहां पर बोल दीजिएगा, यह आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। दूसरा आपको क्या करना है, एक रोटी लेनी है, उसके ऊपर घी लगाना है, थोड़ी सी चीनी या गुड़, गुड़ अगर हो तो गुड़ रख दीजिएगा या गुड़ की ही रोटी बना दीजिएगा और उसे घी लगा करके गाय को खिला दीजिएगा। ये दोनों ही उपाय आपके बहुत बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहेंगे। आलू खिलाते समय आपको परेशानियां बतानी है और गाय को रोटी खिलाते समय, गुड़ खिलाते समय आपको अपनी इच्छाएं बतानी है। ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और आपका काम आसानी से बनता हुआ नजर आएगा। किसी भी तरह की कोई दिक्कत, कोई परेशानी आपको नहीं देखने को मिलेगी, इस बात का ध्यान रखिएगा। आज का दिन भी अगर देखा जाए शनिवार का दिन है और बहुत ही ज़्यादा पावरफुल दिन है। इस वजह से आज के दिन में अगर आप नंबर्स की कैलकुलेशन को देखेंगे तो भी बहुत अच्छी आती है, अगर आप दिन को देखेंगे तो भी बहुत अच्छा आता है। अष्टमी तिथि अपने आप में एक अच्छी तिथि यहाँ पर बन जाती है। इस वजह से आज कोई भी पुण्य का काम करने का मौका मत छोड़िएगा और हर तरह से कोशिश जरूर करिएगा, आपको अच्छे रिजल्ट जरूर जरूर देखने को मिलेंगे। आज के दिन में एंजल नंबर की यहां पर बात करें, एक महत्वपूर्ण नंबर जो आपके इस दिन को और ज्यादा पॉजिटिव बनाता हुआ नजर आएगा, तो ये महत्वपूर्ण नंबर क्या है ये भी आप नोट कर लीजिएगा प्लीज। आज का जो एंजल नंबर रहेगा eight five eight six eight eight, eight five eight six eight eight आपको बोलना है। बहुत बहुत ज्यादा इफेक्टिव नंबर है, बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव नंबर है और आज जितनी बार मौका मिलता है इस नंबर को रिकॉल करिएगा, ये नंबर आपके लिए काफी सारे अच्छे रिजल्ट लेकर के आता हुआ नजर आएगा।
आज के दिन में आप सभी को कौन सी राशि, नंबर और अल्फाबेट के लिए दिन अच्छा है, पहले ये जान लेते हैं। राशियों में यहाँ पर बात करें तो आज के दिन में वृषभ राशि, मिथुन राशि, धनु राशि और कुंभ राशि के लिए समय काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है। नंबर्स में नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार और नंबर नौ के लिए समय काफी ज्यादा अच्छा है। अल्फाबेट्स में देखा जाए तो अल्फाबेट्स में A, B, H, I, K, N, T, U और डब्ल्यू आप सभी के लिए आज का दिन काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है। आज के दिन में अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल आप सभी के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण साल रहेगा। आने वाले साल में आप सभी कई सारी अच्छी चीजें करने का फायदा उठा सकते हैं, करने का मौका प्राप्त कर सकते हैं। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। और खासकर अगर आपके जॉब में आप प्रमोशन चाहते हैं तो आने वाले साल में आपको प्रमोशन मिलेगा। इस तरह के भी योग बहुत बहुत ज़्यादा अच्छे बन रहे हैं। इस पूरे साल का अच्छे से फायदा उठाइए और अपने इस दिन को भी अच्छा बनाने का प्रयास ज़रूर कर लीजिए। आज के दिन में कलर कॉम्बिनेशंस की यहाँ पर बात करें तो आज ऑरेंज कलर बहुत अच्छा रहेगा, लाइट ब्लू कलर और साथ ही साथ आपका ग्रे कलर भी आज बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देता हुआ नजर आएगा। आज गोल्डन विश टाइम की यहाँ पर बात करें, एक महत्वपूर्ण समय पूरे दिन में जो आपके लिए सबसे खास समय कौन सा रहेगा, दोपहर का समय, खासकर बारह बजकर दस मिनट से लेकर के एक बजकर तीस मिनट तक का समय बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा समय है। इस समय के दौरान कोई भी ज़रूरी काम करने का प्रयास आप कर सकते हैं, आप सभी को बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिल जाएंगे। जैसे मैंने कहा, आज का दिन बहुत ही ज़्यादा पावन और बहुत ही ज़्यादा पवित्र दिन है। अपने मन की हर इच्छा को आप पूरा करने का प्रयास आज के दिन में कर सकते हैं। अपने जीवन की हर परेशानी को दूर करने का आज आप एक संभव प्रयास यहाँ पर कर सकते हैं। एंड डेफिनेटली आप सभी को भगवान की ब्लेसिंग्स मिलेगी, आप सभी के काम बनेंगे और किसी भी तरह की कोई दिक्कत, कोई परेशानी आपको नहीं देखने को मिलेगी। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ भी पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।